Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेंथ के लिए उर्दू ग्रामर पढ़ाऊंगी। ये वीडियो उर्दू कोर्स ए वाले स्टूडेंट्स के लिए है, उनके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उर्दू कोर्स बी वाले स्टूडेंट के लिए ग्रामर अलग से प्लेलिस्ट के अंदर अपलोड है, तो आप सभी को अपने अपने कोर्स के मुताबिक अगर ग्रामर सीखनी है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख लो। तो इस वीडियो में मैं आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग अक़साम नस्र समझाऊँगी, जो कि एग्ज़ाम में आपसे पूछी जा सकती है। बहुत ही आसान लफ्ज़ों के अंदर समझाऊँगी, पर वीडियो को स्किप मत करना, सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाऊँगी। अक़साम नस्र की बात कर रहे हैं। अगर लफ्ज़ी तौर पर मैं आपको बताऊं आम बोलचाल की भाषा के अंदर, तो सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी होगी कि अपने ख़यालात यानी कि अपनी बातों को ज़बान से ज़ाहिर करने के दो तरीके होते हैं उर्दू लिटरेचर में। उर्दू लिटरेचर में अपने ख़यालात या अपनी बातों को ज़ुबान से ज़ाहिर करने के दो तरीके होते हैं। पहला होता है नस्र और दूसरा नज़्म। तो अगर इसे उर्दू लैंग्वेज के अंदर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? अदबी इजहार और अपने तख़य्युलात की तरसील के लिए, तख़य्युलात यानी कि ख़यालात, ख़यालात की तरसील यानी कि ख़यालात को बताने के लिए ज़बान के इस्तेमाल की दो सूरतें हैं। अपन अदबी यानी कि लिटरेचर से रिलेटेड अदबी इजहार और अपने तख़य्युलात की तरसील के लिए ज़बान के इस्तेमाल की दो सूरतें हैं। इसका मतलब मैंने आपको बता दिया कि क्या है कि अपने ख़यालात, अपनी बातों को ज़ुबान से इजहार करने के दो तरीके होते हैं, पहला नस्र और दूसरा नज़्म। अब यहाँ पर आप अक़साम नस्र पढ़ेंगे तो नस्र के पहले मतलब जान लो कि क्या होता है। उर्दू लिटरेचर में, उर्दू अदब में नस्र का मतलब वे है जो नज़्म नहीं है, यानी कि उर्दू लिटरेचर में जो नज़्म नहीं है, बाकी सब बचा हुआ क्या है, नस्र है। ध्यान रखना इस बात को। अब मैं आपको यहाँ पर लिखा हुआ समझाती हूँ कि आपको इस बात को किस तरह से लिखकर पेश करना है। ज़ुबानी तो समझा दिया, समझ में आ गया होगा आपको। आ, नस्र के लग़वी मायने बिखेरने के हैं, नस्र के लग़वी मायने बिखेरने के हैं, मगर इस्तिलाही मायनों में उस कलाम को नस्र कहते हैं जो नज़्म के बरख़िलाफ़ है या अपोजिट है। अभी मैंने बताया था कि उर्दू अदब में जो जो चीज़ें नज़्म नहीं है वे नस्र हैं, तो यहाँ पर भी वही लिखा है कि नस्र के लग़वी मायने बिखेरने के हैं, मगर इस्तिलाही मायनों में उस कलाम को नस्र कहते हैं जो कि नज़्म के बरख़िलाफ़ यानी कि अपोजिट हो, और नस्र लिखने वाले को नस्र निगार कहते हैं। नस्र की मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं जो कि उर्दू अदब यानी कि उर्दू लिटरेचर में मुख्तलिफ़ नामों से पहचानी जाती हैं। नस्र की कई प्रकार की कई प्रकार होते हैं जो कि उर्दू लिटरेचर में अलग अलग नामों से पुकारे जाती हैं, जैसे कि दास्तान, नावल, अफसाना, ड्रामा, इंशाइया, सफ़रनामा, मकतूब निगारी, सवाने निगारी, ख़ाका निगारी, तनकीद, तबसरा, रिपोर्ताज, मकाला, तंज़ मिज़ाह वग़ैरह नस्र की अक़साम हैं, नस्र की किस्में हैं। तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको नस्र की कौन कौन सी किस्में एग्ज़ाम में बतानी है? दास्तान, नावल, सफ़रनामा, मकतूब निगारी और ख़ाका निगारी। सिर्फ आपको इन्हीं किस्मों के बारे में एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ कि दास्तान क्या होती है और इसकी डेफिनेशन एग्ज़ाम में आप कैसे लिखोगे।
अब मैं आपको दास्तान समझाती हूँ, जो कि नसर का एक प्रकार है, नसर की एक किस्म है, जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। दास्तान का मतलब होता है आ तवील यानी कि लंबी और लगातार जो किस्से होते हैं वो दास्तान कहलाते हैं, यानी कि इसके अंदर कहानियों के अंदर कहानियाँ जुड़ी होती हैं, बहुत लंबी लंबी कहानियाँ होती हैं तो ऐसी कहानियों को, ऐसे किस्सों को दास्तान कहते हैं। इतनी ज़ुबानी तौर पर समझा दिया है, अब डिटेल के अंदर इसकी डेफिनेशन पढ़ लो कि दास्तान के अंदर किन किन चीज़ों का होना ज़रूरी है, दास्तान क्यों और कैसे लिखी जाती है। तो दास्तान आम तौर पर एक तवील यानी कि लंबी और मुसलसल यानी कि लगातार किस्से को कहते हैं। दास्तान आमतौर पर एक तवील यानी कि लंबे और मुसलसल किस्से को कहते हैं। दास्तान में वाक़यात को पुरकशिश अंदाज़ में इसलिए पेश किया जाता है ताकि पढ़ने वाले की दिलचस्पी आखिर तक बरकरार रहे। दास्तान में वाक़यात को पुरकशिश अंदाज़ में इसलिए पेश किया जाता है ताकि पढ़ने वाले यानी कि कारी की दिलचस्पी एंड तक बरकरार रहे। पढ़ने वाला बराबर ये सोचता है कि आगे क्या होगा, क्योंकि जब दास्तान सुनाई जाती है तो इसके अंदर सस्पेंस होता है, बातों को रहस्यमय ढंग से बताया जाता है। दास्तान में सीधी सादी बातों के अलावा माफ़ुकुल फ़ितरत वाक़यात भी पेश किए जाते हैं। दास्तानों में जिन परी और देव की हैरत अंगेज़ कारनामे बयान किए जाते हैं। दास्तान में जिन परी और देव के हैरत अंगेज़ कारनामे बयान बयान किए जाते हैं। हुस्न व इश्क की बातें, शहज़ादों, परियों की मुलाकातें, ज़िंदगी की छोटी बड़ी वारदातें, पेचीदगियाँ, उलझनें, हैरत अंगेज़ बातें दास्तानों में बयान की जाती हैं। ज़बान व बयान की दिलकशी और रब्ता दास्तान के लिए ज़रूरी है, यानी कि किसी भी दास्तान के लिए ज़बान यानी कि बोलने और बयान करने के अंदर दिलकश अंदाज़ होना निहायत ज़रूरी है, ताकि पढ़ने, ताकि सुनने और पढ़ने वाले इंटरेस्टेड रहें। आम तौर से दास्तानों के अंदर किस्सों के कई सिलसिले होते हैं, यानी कि कहानी के अंदर भी कहानी सुनाई जाती है, किस्सा सुनाया जाता है या एक किस्से के अंदर दूसरे के किस्से बयान किए जाते हैं। दास्तानें जदीद दौर से पहले की यादगार है, यानी कि दास्तान क़दीम पहले के ज़माने की एक यादगार है। इंसानी फ़ितरत पहले तफरी का सामान ढूंढती है, जो उसे दुनिया की फ़िक्र से निजा, निजात दिला सके, यानी कि इंसान की फ़ितरत ऐसी है कि उसे तफरी के लिए, अपने आप को खुश करने के लिए ऐसी कोई चीज़ चाहिए होती है जो कि उसे दुनिया की फ़िक्र से निजात दिला सके। ये ज़रूरत पहले के ज़माने में उनके लिए दास्तान पूरी करती थी। पुराने ज़माने में दास्तान गो यानी कि दास्तान सुनाने वाले शाही दरबार से जुड़े होते थे, वाबस्ता होते थे। वे दास्तानें सुना सुना कर बादशाहों का दिल बहलाते थे। दास्तानें सुनने और सुनाने का रिवाज पहले के कदीम ज़माने में आम था।
उर्दू ज़बान की बहुत सी दास्तानें संस्कृत ज़बान से ताल्लुक़ रखती हैं। उर्दू ज़बान की बहुत सी दास्तानें संस्कृत ज़बान से ताल्लुक़ रखती हैं। ये दास्तानें अरब और ईरान पहुँची। अरबी और फ़ारसी में इनके तर्जुमे हुए। संस्कृत वाली संस्कृत की दास्तानों का अरबी और फ़ारसी के अंदर तर्जुमा हुआ और ये ईरान पहुँचे। फिर हिंदुस्तान वापस आकर ये उर्दू में मुंतकिल यानी कि तब्दील कर दिए गए। बेताल पच्चीसी, सिंहासन बस्ती, तोता कहानी, गुल बिका गुल बिकावली वग़ैरह इस टाइप की दास्तानों के नाम हैं। कुछ दास्तानें अरब और ईरान में तसनीफ़ यानी कि लिखी गई, मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान आ गईं और यहाँ इनके तर्जुमे हुए, मसलन की सबरस, अलिफ़ लैला वग़ैरह। ध्यान रखना कि मुसल आ, कुछ दास्तानें अरब और ईरान में भी लिखी गई थी जो कि मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान आ गईं और उनका तर्जुमा किया गया, जैसे कि अलिफ़ लैला और सबरस वगैरह। इसके अलावा कुछ दास्तानें ऐसी भी हैं जो हिंदुस्तान में ही फ़ारसी ज़बान में लिखी गई हैं, उर्दू में इनके तर्जुमे हुए, जिनमें दास्तान अमीर अमीर हमज़ा, तिलिस्म होशरुबा और किस्सा चार दरवेश बहुत मशहूर हैं। ध्यान रखना कि उर्दू में क्या क्या नाम है इन किस्सों के। दास्तान अमीर हमज़ा, तिलिस्म होश होशरुबा और किस्सा चार दरवेश बहुत मशहूर हैं। कुछ दास्तानें जैसे कि अफ़साना अजाइब और तोता कहानी असल उर्दू में लिखी गई हैं। ये किताबें अगरचे दास्तान की तारीफ़ पर पूरी नहीं उतरी, मगर इन दास्तानों की बहुत सी खूबियाँ हैं। तो अब इससे अगली वाली वीडियो के अंदर मैं आपको नसर की दूसरी किस्म समझाऊंगी जो कि नावल है, जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अब अगर आपको ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो।